Hello and welcome to all. मैं आज आपको बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन बता रही हूँ। LCM and HCF of x square y to the power five and x cube y. तो बहुत सिंपल है, बस कुछ सेकंड्स में ही निकल आते हैं ये क्वेश्चंस। देखिए, पहले आप ये दोनों जो टर्म्स हैं वो लिख लीजिए, x square y to the power five और दूसरा वाला है एक्स क्यूब वाई। यहाँ पर आप देख रहे हैं दोनों ही टर्म्स में दो ही वेरिएबल है। फर्स्ट में है x square y to the power five और सेकंड में है variables x cube and y. तो जब हम इसका LCM निकालना है जब हमको, then आप दोनों ही टर्म्स में एक एक वेरिएबल को चेक करें। यहाँ पर फर्स्ट वेरिएबल मैं एक्स को देख रही हूँ, तो इसकी जो मैक्सिमम पावर है वो आपने नोट डाउन करनी है। लाइक एक्स स्क्वायर है फर्स्ट टर्म में और सेकंड में एक्स क्यूब, तो मैक्सिमम पावर क्या है एक्स क्यूब, वो लिख लीजिए। Then y to the power five and y, इसमें मैक्सिमम पावर क्या है y to the power five, तो y to the power five लिख लीजिए। इसके अलावा कोई और इसमें वेरिएबल नहीं है। तो आपके पास जो आंसर LCM के लिए होगा that will be x cube into y to the power five. Same आपने क्या करना है, एचसीएफ के लिए आपने देखना है मिनिमम क्या है पावर। दो वेरिएबल्स हैं, दोनों वेरिएबल्स के लिए चेक करेंगे। मिनिमम पावर क्या है, यहाँ है एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब में एक्स स्क्वायर और जो सेकेंड वेरिएबल है y to the power and y, इसमें है वाई। तो LCM आपके पास आता है जिसमें मैक्सिमम पावर्स होती हैं और एचसीएफ आता है जिसमें मिनिमम पावर्स होती हैं। दोनों ही दो वेरिएबल्स हैं तो दोनों में ही आप चेक करेंगे। अब मैंने एक और क्वेश्चन लिया हुआ है जिसमें LCM और एचसीएफ आपको दोनों ही फाइंड आउट करने हैं। जो टर्म्स हैं फर्स्ट है x y and second one है डब्ल्यू। तो जब आपने LCM निकालना है दोनों का, यानी कि LCM आपको किसका फाइंड आउट करना है, एक्स वाई का एंड डब्ल्यू का, इन दोनों में ही फाइंड आउट करना है। तो जब कुछ भी कॉमन नहीं होता है उस सिचुएशन में आप जितने भी टर्म्स हैं उनको एज it is लिख देते हैं। LCM निकालना था, मैं इसको यहाँ दिखा देती हूँ नेक्स्ट लाइन में। देखिए एक्स वाई और डब्ल्यू में कुछ भी कॉमन नहीं है, ना ही हम पावर के साथ में इसको रिलेट कर पा रहे हैं। यहाँ पर एक्स वाई वेरिएबल है, यहाँ डब्ल्यू है, तो कोई भी नहीं जा रहा है, कुछ भी इसमें ऐसा नहीं है मिनिमम या मैक्सिमम आप चेक कर सकें। दोनों ही डिफरेंट हैं, दोनों ही टर्म्स। तो आपने जितने भी टर्म्स हैं उन सबको लिख देना है एक्स वाई एंड डब्ल्यू, ये इसका LCM हो जाएगा। और जब आपको H C F find out करना पड़ेगा, कुछ भी कॉमन नहीं है, it means उसका जो एच सी एफ होगा वो वन हो जाएगा। सो I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। बहुत ईजी है, सिर्फ आप इसमें इस तरीके के जो टर्म्स रहते हैं जिसमें नंबर्स नहीं दिए रहते हैं, वेरिएबल्स गिवन रहते हैं, तो यहाँ से मैं दिखा रही हूँ, ये आ, ये दोनों टर्म्स थे। जैसे LCM में आपको क्या करना है कि मैक्सिमम पावर्स लेनी है वेरिएबल्स की और HCF में मिनिमम लेनी है। सिंपल, LCM में मैक्सिमम पावर्स लेनी है और HCF में मिनिमम लेनी है। बट उस कंडीशन में जबकि कॉमन कुछ नहीं आ रहा, वेरिएबल्स अलग अलग आ रहे हैं, तो LCM के लिए आपको ये सारे ही टर्म्स एक साथ लेने हैं, बट HCF में वन आ जाएगा क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं है इसलिए। सो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपकी कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर आस्क करिए, पूछिए इसमें कमेंट सेक्शन के थ्रू। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.